हेलो एवरीवन, आई होप आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम शुरू कर रहे हैं Excel में एक नई सीरीज जिसमें हम सारे टैब्स के बारे में जानेंगे और उनके अंदर जितने भी ग्रुप्स आते हैं, लाइक दैट home tab में आपके clipboard group, font group, alignment, number, style, cells, ये आपके सारे क्या हो गए, ग्रुप्स हो गए। और इनके अंदर जो भी फंक्शंस हैं उस, उनके बारे में हम डिटेल से एनालिसिस करेंगे कि उनका हम कैसे यूज करेंगे। तो आज हम वीडियो को शुरू कर रहे हैं home टैब में क्लिपबोर्ड ग्रुप से और उसमें हम देखेंगे कॉपी एंड पेस्ट फंक्शन। तो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो शुरू करते हैं। Let's get started. फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, लर्निंग जोन विद क्रिएटिविटी, और इसका जो भी फॉर्मेट वगैरह है uh, वो बिल्कुल डिफरेंट है। एंड मैंने दूसरा यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है सब्सक्राइब, और इसकी फॉर्मेटिंग बिल्कुल अलग है। तो फ्रेंड्स, मैं चाहता हूँ कि जो लर्निंग जोन विद क्रिएटिविटी में फॉर्मेटिंग है, एज इट इज फॉर्मेटिंग किसमें आए, सब्सक्राइब में भी आ जाए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सिंपली कॉपी करना है। कॉपी करने के दो वे हैं, या तो आप यहाँ पर कंट्रोल सी कर लो तो कॉपी हो जाएगा, या फिर आप कर सकते हो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड देन कॉपी, एंड उसके बाद आपको जाना है पेस्ट पे। पेस्ट पे जाने के बाद आपको जहां पर भी आपको इसको पेस्ट करना है वहां पे आप क्लिक कर लेना पहले, एंड देन उसके बाद आप पेस्ट पे जाओ और यहाँ पे आपको जाना है फॉर्मेटिंग पे। तो यहाँ पे आपको फॉर्मेटिंग पे क्लिक करोगे तो आपका क्या हो चुका है कि जो formatting learning zone with creativity में है, एज इट इज फॉर्मेटिंग हो चुकी है सब्सक्राइब में भी। नेक्स्ट हम देखेंगे कि हमें पेस्ट करना है विद लिंक के साथ। तो यहाँ पर जो भी चीज़ मैंने लिखी हुई है लर्निंग जोन विद क्रिएटिविटी, इसको मैंने पेस्ट करना है कहीं और जगह, कोई और सेल्स में मेरे को इसको पेस्ट करना है और पेस्ट करना है लिंक के साथ कि मेरे को लिंक भी उसमें आ जाए। तो यहाँ पर आपको अदर पेस्ट ऑप्शन पे जाना है एंड यहाँ पे आपको जाना है पेस्ट लिंक पे। तो जैसे ही आप पेस्ट लिंक पे जाओगे तो यहाँ पर आपका क्या हो चुका है कि ये जो लर्निंग जोन विद क्रिएटिविटी मैंने लिखा हुआ है ये पेस्ट हो चुका है दूसरे सेल्स में, और आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपका लिंक भी पेस्ट हुआ है। तो जैसे कि ये देखो, ये आपका लिंक हो गया। नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैं चाहता हूँ कि जो मैंने लर्निंग जोन विद क्रिएटिविटी लिखा हुआ है ये पिक्चर में पेस्ट हो कहीं पर भी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कंट्रोल सी एंड पेस्ट पे जाना है और यहाँ पर आपको थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करना है पिक्चर पे। तो जैसे आप पिक्चर पे क्लिक करोगे तो ये एज अ पिक्चर में पेस्ट हो चुका है, एज अ पिक्चर में पेस्ट हो चुका है।
फ्रेंड्स, अ, मैं चाहता हूँ कि ये जो पिक्चर में पेस्ट हो रहा है तो मेरे को ये पता नहीं चल रहा है कि मैंने कहाँ से पेस्ट किया हुआ है, ये मेरे, मेरे को पता नहीं चल रहा है कहाँ से पेस्ट किया हुआ है, तो इसकी कोई लिंकिंग नहीं है। मैं चाहता हूँ जो पिक्चर में पेस्ट हो रहा है इसकी लिंकिंग भी मुझे पता चल जाए, इसका लिंक भी आए साथ में। तो आपको सिंपली जाना है, आपको जहाँ, अ, पेस्ट करना है वहाँ पर आप उस सेल्स में आप क्लिक करोगे एंड देन आपको पेस्ट पे जाना है एंड यहाँ पे आपको जाना है लिंक्ड पिक्चर पे। जैसे आप लिंक्ड पिक्चर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप <clears throat> तो ये जो पिक्चर पेस्ट हुआ है विद लिंक के साथ हुआ है। तो जैसे आप इस पर डबल क्लिक प्रेस करोगे तो आपके, अ, जहाँ से आपने इसको पेस्ट किया वहाँ पे आपका, अ, कर्सर अपने आप चले जाएगा। फ्रेंड्स, अ, यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ मेरे पास नंबर्स गिवन है और मेरे को ये नंबर्स को कॉपी पेस्ट करना है, मेरे को ये नंबर्स को कॉपी पेस्ट करना है। मैं इस नंबर को लेता हूँ, इस नंबर में क्या हो रखा है कि मैंने कुछ फॉन्ट भी चेंज किया हुआ है और कुछ नंबर की फॉर्मेटिंग भी चेंज की हुई है अदर नंबर से। मेरे को ये नंबर पेस्ट करना है और मेरे को जस्ट नंबर पेस्ट करना है, ना ही मेरे को फॉर्मेटिंग पेस्ट करनी है, ना ही मुझे इसका फॉन्ट चेंज करना है। तो मेरे को यहाँ पे मैं क्या करूँगा, कंट्रोल सी या फिर आप यहाँ से भी कॉपी कर सकते हो एंड जहाँ पे भी आपको इसको पेस्ट करना है वहाँ पर अपना कर्सर ले जाना है एंड उसके बाद आपको पेस्ट पे जाना है और यहाँ पर आपको जस्ट किस पे क्लिक करना है, वैल्यूज पे, पेस्ट वैल्यूज में और वैल्यूज पे क्लिक करना है। तो आप जैसे ही वैल्यूज पे क्लिक करते तो यहाँ पर आपकी, अ, आपके जस्ट नंबर, अ, पेस्ट हुए हैं, ना ही आपकी कोई फॉर्मेटिंग पेस्ट हुई है, ना ही फॉन्ट, अ, का जो साइज है वो पेस्ट हुआ है, जस्ट नंबर पेस्ट हुए हैं। <clears throat> फ्रेंड्स, मुझे चाहिए, मैं चाहता हूं कि नंबर के साथ साथ नंबर की फॉर्मेटिंग भी पेस्ट हो जाए, जो फॉर्मेटिंग है पॉइंट जीरो जीरो भी वो भी पेस्ट हो जाए। तो यहाँ पर आपको कॉपी एंड देन उसके बाद आपको जहाँ पर पेस्ट करना है वहाँ अपने कर्सर को ले जाना है एंड पेस्ट पे जाना है और यहाँ पे आपको वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेटिंग पे क्लिक करना है। तो जैसे आप वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेटिंग पे क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपका क्या हो चुका है, नंबर भी पेस्ट हुआ है विद नंबर फॉर्मेटिंग के साथ, लेकिन आपका फॉन्ट का जो भी मैंने चेंजेस किया वो पेस्ट नहीं हुआ है। मैं चाहता हूँ कि फॉन्ट का चेंजेस भी पेस्ट हो जाए या फिर, अ, जो भी एज इट इज यहाँ पर जिस इस सेल में जो भी नंबर लिखा हुआ है उसकी जो भी फॉर्मेटिंग है, जो भी नंबर फॉर्मेटिंग है, जो भी फॉन्ट की फॉर्मेटिंग है, दोनों एक साथ पेस्ट हो जाए। तो यहाँ पर आप सिंपली क्या कर सकते हो, या तो आप यहाँ कंट्रोल वी प्रेस कर सकते हो लाइक दैट, या फिर आप जा सकते हो पेस्ट पे एंड यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो वैल्यूज एंड सोर्स फॉर्मेटिंग पे। तो जैसे ही आप वैल्यूज एंड सोर्स फॉर्मेटिंग पे क्लिक करते हो तो आपका क्या आ चुका है, एज इट इज आ चुका है। जो इस सेल में जो भी इसकी फॉर्मेटिंग है, जो भी इसकी नंबर फॉर्मेटिंग है, फॉन्ट की फॉर्मेटिंग है, वो भी यहाँ पे नंबर के साथ आ गई है।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे पास नंबर्स थे, मैंने इनका टोटल किया हुआ है। टोटल में मैंने फॉर्मूला लगा रखा है सम का, एंड यहाँ पर भी मैंने दूसरी जगह भी कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं और यहाँ पर भी मेरे को टोटल चाहिए। और मेरे को अब क्या करना है, फॉर्मूले को पेस्ट करना है। मेरे को क्या करना है, जस्ट फॉर्मूले को पेस्ट करना है जो यहाँ फॉर्मूला लगा है। इसके अलावा मेरे को कुछ भी पेस्ट नहीं करना, ना ही इसकी फॉन्ट की फॉर्मेटिंग पेस्ट करनी है, ना ही मेरे को नंबर की फॉर्मेटिंग पेस्ट करनी है, मेरे को जस्ट फॉर्मूला पेस्ट करना है। तो इसके लिए आपको या तो आप कंट्रोल सी प्रेस कर लो या फिर आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हो। एंड पहले इसको आप कॉपी करना है, जहाँ पर आपको पेस्ट करना है आपको उस सेल्स में क्लिक कर लेना है एंड देन आपको जाना है पेस्ट स्पेशल पे और यहाँ पे आपको जाना है पेस्ट पे formulas पे। तो जैसे ही आप formulas पे क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जस्ट आपका फॉर्मूला पेस्ट हुआ है, ना ही नंबर की फॉर्मेटिंग पेस्ट हुई है और ना ही आपका फॉन्ट की जो फॉर्मेटिंग है वो पेस्ट हुई है। फ्रेंड्स, अब मुझे चाहिए कि मुझे नंबर की फॉर्मेटिंग भी पेस्ट करनी है फॉर्मूले के साथ साथ। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, आपको थर्ड वन पे क्लिक करना है फॉर्मूला एंड नंबर फॉर्मेटिंग पे। एंड जैसे आप फॉर्मूला नंबर फॉर्मेटिंग पे क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो फॉर्मूले के साथ साथ नंबर की फॉर्मेटिंग भी यहाँ पे पेस्ट हो चुकी है। फ्रेंड्स, मुझे चाहिए कि फॉन्ट की फॉर्मेटिंग भी पेस्ट हो जाए, साथ साथ में फॉन्ट की जो भी फॉर्मेटिंग है वो भी पेस्ट हो। तो आपको सिंपली पेस्ट पे जाना है एंड देन यहाँ पे आपको जाना है कीप सोर्स फॉर्मेटिंग पे क्लिक करना है। तो जैसे आप कीप सोर्स फॉर्मेटिंग पे क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपका नंबर जो फॉर्मूला है वो भी पेस्ट हो चुका है, नंबर की फॉर्मेटिंग भी पेस्ट हो चुकी है और फॉन्ट की फॉर्मेटिंग भी पेस्ट हो चुकी है। फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट थिंग देखेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास एक डेटा गिवन है और मेरे को इसको दूसरी जगह पेस्ट करना है बट विदाउट बॉर्डर करना है। तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना। तो जहाँ पर भी आपको इसको पेस्ट करना है वहाँ पर अपना कर्सर को ले जाना एंड देन उसके बाद आपको जाना है पेस्ट पे और यहाँ पे आपको जाना है पेस्ट विद नो बॉर्डर के साथ। तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर बॉर्डर्स थे और इस वाले में अब बॉर्डर्स नहीं है, इस वाले में बॉर्डर्स नहीं है। फ्रेंड्स, ये डेटा गिवन है, ये डेटा गिवन है आपके हॉरिजॉन्टल फॉर्म में, मेरे को इसको वर्टिकल फॉर्म में चाहिए। मेरे को इसको क्या चाहिए, वर्टिकल फॉर्म में चाहिए। तो आपको इसको कॉपी कर लेना है एंड जहां पर भी आपको इसको वर्टिकल फॉर्म में चाहिए आपको वहां पर अपना कर्सर ले जाना है एंड देन उसके बाद आपको जाना है पेस्ट पे एंड यहाँ पे जाना है ट्रांसपोज वाले पे। यहाँ पे किस पे जाना है, क्लिक करना है, अपने ट्रांसपोज वाले पे क्लिक करना है। तो जैसे आप ट्रांसपोज वाले पे क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो कि आपका डेटा वर्टिकल फॉर्म में आ चुका है। फ्रेंड्स, अगर मेरे को इस वर्टिकल डेटा को भी हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करना है तो आपको फिर इस पे इसको सेलेक्ट कर लेना, कॉपी कर लेना एंड जहां पर आपको पेस्ट करना अपना कर्सर ले जाना एंड पेस्ट पे जाना और फिर ट्रांसपोज पे क्लिक करना।
तो आप देख सकते हो आपका डेटा किस फॉर्म में आ चुका है, आपका डेटा फिर हॉरिजॉन्टल फॉर्म में आ चुका है वर्टिकल से। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पर जो डेटा है, मैं इसमें जो कॉलम का विद है मैं, मैं चेंज कर देता हूँ, कॉलम का विद मैं चेंज कर देता हूँ। अब मैं इसको पेस्ट करना चाहता हूँ दूसरी जगह, और मैं चाहता हूँ कि जो कॉलम का विद है ये दूसरी जगह भी एज इट इज ही आए, कोई चेंज ना हो, कॉलम के विद में कोई चेंजेस ना आए, और मैं इसको एज इट इज पेस्ट करना चाहता हूँ। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है पेस्ट पे, और यहाँ पर आपको जाना है keep source column with width पे जाके क्लिक करना है। तो जैसे आप करोगे तो आप देख सकते हो जो कॉलम का विद है वो बिल्कुल चेंज नहीं हुआ, जो यहाँ पे है वो यहाँ पर भी है। फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है इसके रिगार्डिंग तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो please subscribe the channel, like and share the video. Until then, happy learning.